अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम अम्मार मुजाहिद है और आज के इस लेक्चर में हम related rates के जो प्रॉब्लम होते हैं उन्हें कैसे सॉल्व किया जाता है ये सीखेंगे। ओके, पहले ज़रा बात कर लेते हैं कि related rates problems एक्चुअली होते कैसे हैं, किन प्रॉब्लम्स को related rates problems कहते हैं। वैसे तो इसके नाम से पता चल रहा है कि जब आप रेट्स को रिलेट करते हैं तो बेसिकली ये related rates होता है, यानी rate of change को आप रिलेट कर रहे होते हैं। तो प्रॉपर डेफिनेशन इसकी ये है कि जब आपके पास दो या दो से ज़्यादा ऐसी क्वांटिटीज़ हों जिनमें चेंज आ रहा हो और वो क्वांटिटीज़ आपस में रिलेटेबल भी हों, यानी उनको रिलेट भी किया जा सकता हो, ठीक है, और आप ये मेज़र करना चाह रहे हैं कि एक क्वांटिटी का चेंज दूसरी क्वांटिटी के चेंज पर कैसे असरअंदाज हो रहा है, ठीक है। आपके पास एक क्वांटिटी का चेंज गिवन हो और आप दूसरी क्वांटिटी का चेंज मेज़र करना चाह रहे हैं, इन प्रॉब्लम्स को हम related rates problems कहते हैं। बाकी चले हम एग्जांपल से समझते हैं। ओके, मेरे पास एक बहुत सिंपल एग्जांपल है, एक spherical balloon let's say we have, और आप इसमें हवा भर रहे हैं। ऑफ कोर्स हवा भरने से इसमें रेडियस में भी तब्दीली आएगी, मतलब रेडियस भी बढ़ेगा और उसका वॉल्यूम भी इंक्रीज़ करेगा, ठीक है, वॉल्यूम में भी तब्दीली आएगी और रेडियस में भी तब्दीली आएगी। ओके, तो आपके पास ये दो जो क्वांटिटीज़ हैं, वॉल्यूम और रेडियस जो हैं, ये रिलेटेबल भी हैं। हमारे पास this is a formula four by three pi r cube, ये वॉल्यूम का फार्मूला है, where r is a radius, v is the volume. तो वॉल्यूम ऑफ अ स्फेयर, इस फार्मूला से आप इन दो क्वांटिटीज़ को रिलेट भी कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको गिवन ये है कि आपका जो रेडियस है, यानी रेडियस में जो चेंज है ये गिवन है r with respect to t, let's say ये आपके पास गिवन है जी फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड, यानी आप जो हवा भर रहे हैं आपके रेडियस में एक सेकेंड में चार सेंटीमीटर जो है वो इंक्रीज़ कर रहा है, ठीक है, ये आपके पास गिवन है। और आपको मेज़र करना है कि इस हिसाब से आपके वॉल्यूम में क्या तब्दीली आ रही है, यानी d v over d t ये हमें बेसिकली मेज़र करना है। और कब मेज़र करना है? When radius is six centimetre, यानी जब आपका रेडियस सिक्स सेंटीमीटर हो जाएगा तब आपने वॉल्यूम में चेंज मेज़र करना है। ये आपके पास डाटा गिवन है, ठीक है। सबसे पहले आपने प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपने जो दो क्वांटिटीज़ हैं या दो से ज़्यादा भी हैं तो उनमें आपने रिलेशन फाइंड करना है। तो इन ओवर केस ये फार्मूला आपकी दो क्वांटिटीज़ को रिलेट कर रहा है। उसके बाद उन दो में से किसी एक क्वांटिटी का चेंज गिवन होगा, जैसे हमारे पास आर में चेंज गिवन है और वी का चेंज हमने मेज़र करना है when r is six centimetre. तो ये आपका डाटा गिवन है। आपने हमेशा स्टार्ट करना है इस, ये जो रिलेशन आपके पास गिवन है इसका डेरिवेटिव फाइंड करते हुए, ठीक है। तो चलें let's differentiate v with respect to t. तो हम बेसिकली v को with respect to t differentiate कर रहे हैं, बट v आपका फंक्शन है r का, तो यहाँ पर सिंपली चेन रूल अप्लाई हो जाएगा। Four by three pi as it is, और आर क्यूब का डेरिवेटिव पहले तो ज़रा यूजिंग पावर रूल बन जाएगा three r square, and then using chain rule d r by d t साथ आ जाएगा, राइट। तो थ्री थ्री से कैंसिल आउट, बाकी आपको बचेगा four pi r square d r by d t. तो ये हमारे पास है जनाब change in volume in terms of change in radius. अब आपने सिंपली अपनी वैल्यूज़ लगा देनी है इसमें। Four pi as it is, r आपका था सिक्स सेंटीमीटर, जब आपको चेंज मेजर करना है तो ये सिक्स स्क्वायर आ जाएगा, साथ में d v over d t हमें मेजर करना है, d r over d t given है दैट इज़ फोर। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपके पास ये बनेगा five seventy six pi, pi की value three point one four approximately and six centimetre per second. तो इसका जो भी आपके पास आंसर बनेगा वो आपका वॉल्यूम में चेंज होगा, यानी वॉल्यूम आपका इस रफ्तार से बढ़ रहा है when r is six centimetre. तो दिस इज़ द आंसर, ठीक है। चलें एक और एग्जांपल करते हैं, and that is a little little complicated. Okay, ये इसकी स्टेटमेंट गिवन है, पहले ज़रा अच्छे तरीके से स्टेटमेंट को समझते हैं। लिखा हुआ है जी, a spot light on the ground shines on a wall twelve metre away, यानी आपके पास एक लाइट जो है वो ज़मीन पर पड़ी हुई है। चलें साथ साथ इसको ड्रा भी करते हैं। ओके, ड्रा करने से ज़रा आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो ईजी हो जाती है। Let's say this is the ground, ठीक है, और okay this one let's say ground है आपके पास और इसके ऊपर एक स्पॉट लाइट पड़ी हुई है, ठीक है, सिंपली एक लाइट पड़ी हुई है जो कि सामने दीवार पर रोशनी कर रही है, तो हम दीवार को भी ड्रा कर लेते हैं। Let's say this is a wall, ठीक है, थोड़ी सी एक, एक मिनट ज़रा please. Okay, this is the let's say wall, और ये जो है वो इस पर रोशनी कर रही है दीवार पर। नेक्स्ट क्या है, If a man 2 meter tall walks from the spotlight toward the building at a speed of 1.6 meter per second. इसका मतलब ये है कि दीवार, सॉरी, अ मैन जिसकी हाइट जो है वो टू मीटर है, वो वॉक कर रहा है, वो चल रहा है स्पॉटलाइट से इस बिल्डिंग की तरफ, इस दीवार की तरफ, ठीक है, और उस मैन की स्पीड जो है वो 1.6 मीटर पर सेकंड है। चलें इसे भी ज़रा ड्रा कर लेते हैं यहाँ पे।
लेट्स से जनाब हमारे पास जो है वो for example this is a man जिसकी हाइट आपके पास है जी टू मीटर एज गिवन और वो ट्रैवल कर रहा है लाइट से इस दीवार की जानिब, ठीक हो गया, और one point six metre per second की स्पीड के साथ। हमें मेज़र क्या करना है, how fast is the length of his shadow on the building decreases. हमें ये मेज़र करना है। देखें ना, जैसे जैसे वो दीवार के पास जाएगा उसका साया दीवार पर छोटा होता जाएगा। तो हमें मेज़र करना है कि उसका साया, how fast is the length of his shadow, उसके शेडो की लेंथ जो है वो किस स्पीड से डिक्रीज़ करेगी when he is four metre away from the building. जब उसका और बिल्डिंग का जो फासला है वो फोर मीटर रह जाएगा, उस पॉइंट पर हमें उसकी लेंथ जो डिक्रीज़ हो रही है, शेडो की लेंथ, उसकी आ, जिस रफ्तार से वो डिक्रीज़ हो रही है वो हमें मेज़र करना है, ठीक है। ओके, तो यहाँ से आपकी जो स्टार्ट हो रही है ग्राउंड, जो स्पॉट लाइट पड़ी हुई है, that is twelve metre away. तो आपके पास ये जो टोटल लेंथ है दिस इज़ ट्वेल्व मीटर। लाइट से लेकर इस दीवार तक की टोटल लेंथ ट्वेल्व मीटर है और ये फोर मीटर पर आपने एवेल्यूएट करना है इसको। और ये जो बाकी की है लेट से हम इसे एक्स कह देते हैं, इसे हम एक्स कह देते हैं, ठीक है। ओके, यानी इसका आदमी का, मैन का और लाइट का जो फासला है उसे हमने एक्स के साथ मेजर कर दिया लेट से। तो बेसिकली आपके पास ये बनती है जनाब एक triangle, and that is in fact right triangle, कुछ इस तरह से, ठीक है। Okay, this is a right triangle. सबसे पहला काम हमें क्या करना है, सबसे पहला काम हमें दो क्वांटिटीज़ को रिलेट करना है। तो उसके लिए हम फ़र्ज़ करते हैं कि आपके जो दीवार है उसकी लेंथ को हम y कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है। आपके पास ये जो लेंथ है इसको हम y कंसीडर करते हैं। तो अब आप देख रहे हैं बेसिकली हमारे पास यहाँ पर इनफैक्ट एक नहीं दो ट्रायंगल्स बन रही हैं। एक बड़ी ट्रायंगल बन रही है दिस वन, और दूसरी ये एक छोटी ट्रायंगल बन रही है। ये जो आदमी खड़ा हुआ है, मैन खड़ा हुआ है, जिसकी हाइट टू मीटर है और इसका डिस्टेंस लाइट के साथ एक्स है, उसको हमने एक्स लेट से फ़र्ज़ किया, ठीक है। तो क्वांटिटीज़ कौन सी बनी, एक्स और वाई। बेसिकली वाई क्या है, वाई आपके पास जो शेडो है आ, उसकी लेंथ बन रही है। हमने वाई में चेंज मेजर करना है। क्या करना है हमने, पहले ज़रा गिवन डाटा को लिख लेते हैं। We have to find out d y by d t, y में चेंज मेजर करना है। कब मेजर करना है, उसने आपको यहाँ पर गिवन दिया हुआ है when he is four metre away from the building, ठीक है, जब वो आपके पास फोर मीटर होगा बिल्डिंग से। ओके, इसके साथ साथ हमारे पास एक चेंज गिवन भी है, speed of 1.6 metre per second. X में जो चेंज आ रहा है d x over d t, this is equal to 1.6 metre per second. ठीक हो गया। ओके, तो अब बेसिकली हमारे पास चूँकि ये दो, जैसा कि बताया कि राइट ट्रायंगल्स बन रही हैं, तो आपके पास ये सिमिलर ट्रायंगल्स हैं क्योंकि इनके एंगल सेम आ रहे हैं, तो इनका एक रिलेशन बनता है एंड दैट इज़ बड़ी वाली जो ट्रायंगल है, जो आउटर ट्रायंगल है, उसके आपके पास this side perpendicular divided by base जो कि बनता है वाई ओवर ट्वेल्व, यानी ये रेशो ये इक्वल होगी, ये जो छोटी ट्रायंगल आ रही है जिसकी आपके पास परपेंडिकुलर साइड जो है वो टू बन रही है, two metre, two divided by this base is x. Okay, तो ये आपस में रेशो सेम होती हैं सिमिलर ट्रायंगल्स के केस में। यहाँ से आपकी एक्स और वाई दो क्वांटिटीज़ रिलेट हो रही हैं। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा x y is equal to twenty four. अब आपने इसको सिंपली डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू टी, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे d over d t x y, this is equal to change with respect to t, और ट्वेंटी फोर के अंदर चेंज मेजर करना है, राइट। एक्स वाई दो आपके पास ये क्वांटिटीज़ हैं, टी के हिसाब से आपने चेंज मेजर करना है तो power rule sorry product rule apply करेंगे, x as it is, y में चेंज, देन आपके पास प्लस साइन प्रोडक्ट रूल है वाई एज इट इज़ और एक्स के अंदर change d x by d t, and this is equal to constant के डेरिवेटिव इज़ ज़ीरो। हमें चूँकि मेजर करना है d y by d t, तो यहाँ से d y by d t जो आपके पास बनेगा, okay, this is equal to minus y d x over d t, d x over d t, और साथ में ये जो एक्स आ रहा है d y by d t के साथ, ये उस तरफ जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो ये बनेगा minus y divided by x, right. Y आपका रिप्रेजेंट कर रहा है शेडो को, तो शेडो के अंदर चेंज का ये फॉर्मूला बन गया हमारे पास, ठीक है। अब आपने इस जस्ट ये वैल्यूज़ पुट करनी है। एक्स आपके पास यहाँ से गिवन है और बाकी के आपको मेजर कर लेने हैं सिंपली। देखें एक्स आपके पास गिवन कैसे है, टोटल लेंथ ट्वेल्व मीटर है लाइट के वाल से लेकर, ठीक है, और फोर मीटर पर आपने ये मेजर करना है। ओके, फोर मीटर पर अगर आपने मेजर करना है तो बाकी का क्या बचेगा, बाकी एट बच जाएगा। तो एक्स आपका क्या बन गया, एट बन गया। Simply x is equal to आप एट पुट कर देंगे। अब हमें वाई चाहिए, वाई कैसे फाइंड करेंगे, ये आपके पास रिलेशन था, इसमें एक्स लगा दें, सॉरी इसमें आप या एक्स लगा दें, आपको वाई भी मिल जाएगा, ठीक है। एक्स की वैल्यू एट है, eight multiply y is twenty four, यहाँ से डिवाइड होगा तो आपके पास वाई बनेगा थ्री, तो ये बन जाएगा माइनस थ्री ओवर एट, और d x over d t given है दैट इज़ वन पॉइंट सिक्स।
ठीक हो गया। सॉल्व करेंगे तो आपके पास अप्रोक्सीमेटली जो इसका आंसर बनेगा दैट इज़ माइनस का ज़ीरो पॉइंट सिक्स मीटर पर सेकेंड। अच्छा, माइनस यहाँ पर ये शो करता है कि आपका चूँकि शेडो जो है वो डिक्रीज़ कर रहा है, वो श्रिंक कर रहा है, माइनस का जस्ट ये मतलब है। बाकी उसकी स्पीड जो होगी वो ज़ीरो पॉइंट सिक्स मीटर पर सेकेंड होगी। ठीक है, ओके, इसको एक मरतबा दोबारा से देख लेते हैं। आपके पास बेसिकली ग्राउंड पर एक लाइट पड़ी हुई है जो कि सामने अपनी दीवार पर रोशनी कर रही है, और दीवार के और लाइट के दरमियान एक आदमी खड़ा हुआ है जिसकी हाइट है टू मीटर। ठीक है, और उसका आपने करना क्या है कि वो दीवार की तरफ मूव कर रहा है और उसकी मूव करने की स्पीड है one point six metre पर सेकेंड। क्लियर है, वन पॉइंट सिक्स मीटर पर सेकेंड के हिसाब से वो मूव कर रहा है और हमें मेजर ये करना है कि शेडो जो उसका दीवार पर पड़ रहा है वो किस स्पीड के साथ डिक्रीज़ करेगा when the distance between man and wall is four metre. जब वो दीवार से चार मीटर दूर होगा तो उसके डिस्टेंस में जो तब्दीली आ रही है, डिस्टेंस में जो कमी पैदा हो रही है, उसकी स्पीड मेजर करनी है। सबसे पहला काम आपने अपना यहाँ पर लिखने के गिवन क्या चीज़ है, और बल्कि सबसे पहला काम डायग्राम बनाएं, उसके बाद वहाँ से अपना डाटा निकालें, क्या चीज़ गिवन है, क्या चीज़ आपने मेजर करनी है, और देन आपके पास एक रिलेशन बनना चाहिए जो कि दोनों क्वांटिटीज़ को रिलेट करता है, that is x y is equal to twenty four in our case. उसका आपने डेरिवेटिव फाइंड करना है यूजिंग चेन रूल। यहाँ से आपके पास ये एक फार्मूला बन गया, इस फार्मूले में वैल्यूज़ लगाएं अपनी और आपके पास आंसर आ जाएगा। दैट्स इट। तो इस तरह से हर related rate problems का एक जो जनरल सॉल्व करने का क्राइटेरिया वो यही है। सबसे पहले आपने रिलेशन बनाना है क्वांटिटीज़ के दरमियान, उसका डेरिवेटिव ले लें चेन रूल को यूज़ करते हुए और उसमें वैल्यूज़ लगा दें, दैट्स इट। ठीक है, ओके, सो आज के lecture से मुतल्लिक अगर कोई क्वेश्चन क्यूरी हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, अदरवाइज़ नेक्स्ट lecture से हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे डेरिवेटिव्स की application वाला। ठीक है, तो थैंक यू वेरी मच।